कि इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्लास 7 चेप्टर 2 फ्रेक्शन से डेसिमल्स की एक्सरसाइज 2.5 पर कॉस्टमर 6 कॉस्टमर 6 में लिखा हुआ है हमें प्लेस वैल्यू बताना है टू का इन दो फ्रेस्वेल्यू होता है प्लेस्वेल्यू की बात करें जाने किसी प्लेस्पे हैं टो फिस वैल्यू हमेशा उतना ही रहेगा जितना नंबर का पूछा है 2 का पूछा है तो 2 रहेगा 5 का पूछा है तो 5 रहेगा उसमें कोई चेंज नहीं होगा लेकिन अगर place value पूछा है तो वो क्या होगा तो इसमें लिखेंगे हैं place value of 2 place value of 2 in 2.56 कितना है 2 कौन से place पे है 1's place पे तो means 2 into 1 तो इसको लिख सकते हैं 2 1 यह place value हो लिए नेक्स्ट में देखिए 100 दे रखा है तो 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 सेकंड में किस पे रखा है 10 पे रखा है तो देखिए हमारा क्या होता है पस्ट वाल पॉइंट के बाद यह वन्स है उसके बाद 10 है similarly इधर लास्ट कोश्टन में भी किया था यह 10 होता है नेक्स्ट हंडर्थ होता है तो उससाब से इनका प्लेश वैल्यू होता है तो इसमें क्या लिखेंगे प्लेश वैल्यू आफ टू प्लेश वैल्यू आफ टू इन 21.37 एज कितना है टू इन टू टैन इसको कितना लिख सकते हैं टू टैन्स टू टी ए एन एस टी एन एस टू टैन्स टैन्स प्लेश पर है इसलिए और अगर यहां पर होता हमारा जैसे नेक्स्ट करते हैं यह लिखा हुआ हुआ टैन्स पॉइंट-टू-फाइव तो प्लेश वैल्यू आफ टू इन टैन बॉइंट्ट-वथाइव इस कितना है यह हमारा देखा है पाइंट के बाद तो यह जगा टैन्स वान बाइ टैन्स तो टू इन टू एन टू वान बाइ में किस पे देखा है अंडर्ट स्पे तो प्लेस वेल्यू ओफ टू इन नाइन पॉइंट पॉइंट फूर टू एस कितना हो जाएगा टू एंटू वन बाई हंड्रेड मेंस टू हंड्रेड एच यू एन डी आर इच यू एन डी टी एच हंड्रेड ठीक है टी एच यस अच्छिवन डी री डी टी एच हंडर्थ लास्ट पार इसका फिफ्ट पार्ट मिलिक होगा 63.352 तो प्लेस वैल्यू ओफ प्लेस वैल्यू ओफ प्लेस वैल्यू ओफ पॉइंट्री फाइफ तो इस गुएस टू टू एंटू कोई से नमबर पे हैं एंट्स पे था हंड्रेड पे एंट थाउजंद पे तो यह जगा वन अपन थाउजंट मीन्स टू थाउजंड टी एच ओ यू एस एंड टी टी एच्छ थाउजंड प्लेस ठीक है तो यह फि थाउज थाउजंड टीक है एंट हैं वियू चलत टीक हैं जिए तो